तो भाई इस वीडियो में हम बिल्कुल ही उल्टा काम करेंगे। हम एक सुलझे हुए एक्सपोनेंशियल एक्सप्रेशन को लेकर इसको बहुत ही उलझी हुई शक्ल में लाने की कोशिश करेंगे। इस एक्सप्रेशन में हम एक बटा बत्तीस को ज़रब दे रहे हैं दो की ताकत टी से, और इसको हम कुछ ए ज़रब बी की ताकत टी बटा दस माइनस एक की सूरत में लाएंगे। चले फिर इस टी की शक्ल बदलते हैं पहले। तो ऐसा करते हैं कि टी को दस से ज़रब भी दे देते हैं और इसको दस से तकसीम भी कर देते हैं। यूँ शक्ल भी बदल जाएगी लेकिन एक्सप्रेशन की कदर नहीं बदलेगी। तो ये हो जाएगा एक बटा बत्तीस ज़रब टी ज़रब दस, और दस से हम यूँ तकसीम भी कर देंगे। बल्कि इसी चीज़ को हम दस ज़रब टी बटा दस की शक्ल में भी तो लिख सकते हैं। अब मुझे पूरा यकीन है कि इसको देखकर आपको एक एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टी ज़रूर याद आई होगी। उस एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टी में ए की ताकत जब बी हो और उस पूरी चीज़ की ताकत जब सी हो तो ये असल में बराबर होता है ए की ताकत बी ज़रब सी के। अभी ये चीज़ इस शक्ल में है और इस एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टी की मदद से हम इसको इस शक्ल में ले आएंगे। यूँ एक बटा बत्तीस को हम ज़रब देंगे दो की ताकत दस से और इस पूरी चीज़ की ताकत बराबर होगी टी बटा दस के। और इससे पहले कि आप इन सब चीज़ों में उलझ जाएं, मैं आपको फिर से बता दूं कि ये दोनों एक्सप्रेशंस बिल्कुल एक जैसे हैं, बस इनकी शक्लें थोड़ी अलग हैं। इसको हल करेंगे तो हमें एक बटा बत्तीस ज़रब एक हज़ार चौबीस की ताकत टी बटा दस मिल जाएगी। यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन ये नेगेटिव एक हम कहाँ से लेकर आए? भाई इसके लिए हमें कुछ इस तरह का अमल फिर से दोहराना होगा। तो यहाँ हम एक माइनस कर देंगे और साथ ही साथ एक जमा भी कर देंगे। यूँ शक्ल भी बदल जाएगी लेकिन एक्सप्रेशन की कदर वही रहेगी। अब ये तो हमें चाहिए, लेकिन इसको हमें किसी तरह से हटाना है और ये काम करने के लिए भी हम सहारा लेंगे एक एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टी का। आपको याद होगा कि अगर ए की ताकत बी ज़रब ए की ताकत सी हमें दिया हुआ हो तो इसको हम ए की ताकत बी जमा सी के बराबर भी रख सकते हैं। फ़िलहाल ये हमें इस शक्ल में दिया हुआ है, तो अब हम इसको बदल कर इस शक्ल में ले आएंगे और यूं फिर एक्सप्रेशन हो जाएगा एक बटा बत्तीस ज़रब एक हज़ार चौबीस की ताकत टी बटा दस माइनस एक ज़रब एक हज़ार चौबीस की ताकत एक। अच्छा, अब ऐसा करते हैं एक हज़ार चौबीस को फिर से दो की ताकत दस की शक्ल में ले आते हैं और बत्तीस को हम दो की ताकत पाँच की शक्ल में लिख सकते हैं। और भाई इसको हम अभी भी एक हज़ार चौबीस की ताकत टी बटा दस माइनस एक से ही ज़रब देंगे। अच्छा, यहाँ एक और एक्सपोनेंशियल प्रॉपर्टी लगेगी। अगर ए की ताकत बी बटा ए की ताकत सी हमें दिया हुआ हो तो इसको हम ए की ताकत बी माइनस सी की सूरत में भी ला सकते हैं।
तो इस प्रॉपर्टी के मुताबिक ये फिर दो की ताकत दस माइनस पाँच यानी दो की ताकत पाँच के बराबर हो जाएगा और इसको हम ज़रब देंगे एक हज़ार चौबीस की ताकत टी बटा दस माइनस एक से, और बस यूँ हम इस एक्सप्रेशन को इस शक्ल में ले आए हैं जो कि इस पैटर्न पे पूरी तरह बैठ रहा है।